What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to StudY LoveR. देखिए आज हम जो नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं उसमें हम जो अपना नया डे आज डिस्कस करेंगे वो है twenty ninth of June. Twenty ninth of June जो है वो National statistics Day के रूप में मनाया जाता है और ये जो दिन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी कंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों? क्योंकि जो जिनके नाम पे सेलिब्रेट किया जाता है उनका नाम है, आप लोगों ने शॉर्ट फॉर्म में इनका नाम सुना होगा हमेशा, इनका नाम है पीसी महालनोबीज। तो आप लोगों ने शॉर्ट फॉर्म में सुना होगा, लेकिन फुल फॉर्म जो है प्रशांता चंद्रा महालनोबीज इनका नाम है। तो ये एक बहुत बड़े स्टेटिस्टिशियन थे, मतलब एक आंकड़े इकट्ठे करने वाले थे, इसको हिंदी में आंकड़े बोलते हैं, ठीक है। तो इन्होंने वर्ल्ड में ये ऐसे फर्स्ट पर्सन थे जो इस फील्ड में रिकग्नाइज किया गया, जिनको जाना गया वर्ल्ड लेवल पे, तो फर्स्ट ये पर्सन थे। तो इन्हीं के इन्हीं के बे, नाम के बेस पर ये जो दिन है ये सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, इन्हीं के ऊपर। तो होता क्या है यहाँ पे, देखिए प्लानिंग जो होती है, डेवलपमेंट वगैरह होता है, उसी में इसका वर्क होता है। देखिए अगर कोई प्लानिंग हम लोग करते हैं तो आंकड़ों की जरूरत होती है, किस एरिया में कितना डेवलपमेंट हुआ। मान लीजिए लास्ट जो फाइव ईयर प्लान था वो फाइव ईयर प्लान हमारा एग्रीकल्चर के ऊपर बेस था, ठीक है। तो नेक्स्ट फाइव ईयर प्लान कौन सा किस चीज़ के बेस पर होना चाहिए कि जिससे कि हमारी कंट्री अच्छे से वर्क कर पाए। तो इस तरीके के जो आंकड़े इकट्ठे किए जाते हैं वो इनके द्वारा इकट्ठे किए जाते हैं, ठीक है। तो जो ये सेलिब्रेशन किया जाता है, किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है ये डे, ये स्टेटिस्टिक्स प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन जो मिनिस्ट्री है उसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है और दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर विज्ञान भवन, ठीक है। तो जो ये थे, जो मेंबर थे, ये प्लानिंग कमीशन के भी मेंबर थे 1955 से 1967 तक। तो ये प्लानिंग कमीशन के भी मेंबर थे और इनके नाम पर आप लोगों ने बहुत बार ये क्वेश्चन सुना होगा, ये एसएससी में भी पूछा जा चुका है, यूपीएससी में भी और बैंकिंग में भी पूछा जा चुका है ये कि जो इन्होंने जो अपना प्लान दिया था, जो मॉडल दिया था, इन्हीं के प्लान के मॉडल के बेस पर ही हैवी इंडस्ट्री आना वर्ल्ड हैवी इंडस्ट्री आना इंडिया में स्टार्ट हुई थी। मतलब इन्होंने फोकस किया था कि हैवी इंडस्ट्रीज में अब अपना फोकस देना स्टार्ट करो, ठीक है। इनके मॉडल को बोला भी जाता है महा महालनोबीज मॉडल के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो देखिए अब तक जो थी ना हमारी जो इकोनॉमी चल रही थी वो एग्रीकल्चर के बेस पर इकोनॉमी कंप्लीटली चल रही थी, जो गांधीयन मॉडल है कंप्लीटली उसके बेस पर हमारी इकोनॉमी चल रही थी। पर लेकिन इन्होंने जो बोला, इन्होंने बोला कि देखिए यार इंडस्ट्री के बेस, इंडस्ट्री को भी थोड़ा अपनी कंट्री में जगह दो जिससे कि हमारी कंट्री अच्छे लेवल पर डेवलपमेंट कर सके, क्योंकि जितनी भी बड़ी बड़ी प्रोडक्ट हैं मशीनों के द्वारा जो बनाए जाते हैं वो हम बाहर की कंट्रियों से खरीदते हैं। तो अपनी कंट्री के अंदर भी फोकस देना स्टार्ट करो इन इंडस्ट्रीज पे, जिससे कि हमको बाहर वाली कंट्री के ऊपर दूसरे प्रोडक्टों के ऊपर जो कि मैन्युफैक्चर बाहर किए जाते हैं, हम ओनली इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं, उनको हम आगे आने वाले टाइम में एक्सपोर्ट भी कर सकें। तो ये इन्हीं का सजेशन था जिसके बेस पे हैवी इंडस्ट्रीज आना हमारी कंट्री में स्टार्ट हो गई थी। तो आप लोगों को बताना है कि जो हैवी इंडस्ट्री का मॉडल जो इन्होंने दिया था, महालनोबीज मॉडल बोलते हैं, ये किस फाइव ईयर प्लान में दिया था। वैसे तो क्वेश्चन देखिए ये मतलब आपका आंसर यहीं पे मिल चुका है, मैंने यहाँ पर डेट जो डाल दी है तो आप लोग थोड़ा आइडिया लगा सकते हैं, पर फिर भी आंसर दीजिए, चलिए कोई नहीं। और देखिए जो अब की बार जो सेलिब्रेट किया गया वो इलेवंथ किया गया है, ठीक है, इलेवंथ डे सेलिब्रेट किया गया है। और जो अब की बार की थीम है वो है एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेटिस्टिक्स, ठीक है। तो आप लोग इसको याद रखना है थोड़ा, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है इस तरीके की चीजें। और जो ये फैक्ट मैंने उठाया है, ये फैक्ट मैंने डायरेक्ट PIB से उठाया है, ठीक है, कई जगह सर्च किया मुझे मिला नहीं था ये, ये PIB पे मिला है मुझे, तो वहां से फैक्ट उठा लिया मैंने। जो लास्ट वाली जो थीम थी ये ये थी agriculture and the farmer welfare. तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गई है दोनों थीम। जिस तरीके से आज की डेट में जो फार्मर का इशू है बहुत ही ज्वलंत मुद्दा है और फार्मर बहुत ज़्यादा सुसाइड कर रहे हैं, तो ये थीम भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ओके, आइए अब आज का पॉलिटिकल लेक्चर देखते हैं। देखिए हमारी Constitution जो असेंबली थी उसने बहुत सारे अच्छे काम किए, अपना Constitution फॉर्म किया, उसके साथ में रूल और रेगुलेशन भी बनाए जो हम लोगों ने देखे थे कल। वो सारे लेक्चर जो हम लोगों ने कल डिस्कस किया था उसमें से कम से कम ना होने में भी सात से आठ क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। पर वो तो काम किया था, इसके अलावा कुछ अदर फंक्शन भी किए थे, ठीक है। जो ये अदर फंक्शन थे ये भी इतने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितने कि वो, हालांकि मैं तो ये कहूँगा ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनके ऊपर क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है एग्जाम में। तो क्या क्या थे वो फंक्शन, ठीक है। सबसे पहला जो था यहाँ पे, ये यहाँ पर पांच पॉइंट के रूप में मैंने दिया है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्या था, रेक्टिफाई किया इंडिया की मेंबरशिप कॉमनवेल्थ के लिए। जो कॉमनवेल्थ यही है, हम लोग कॉमनवेल्थ गेम का नाम सुनते हैं, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं कॉमनवेल्थ गेम होते थे 2010 में, हमारी कंट्री में भी कॉमनवेल्थ गेम हुए थे इंडिया में, जिसमें कॉमनवेल्थ घोटाले का भी नाम आप लोगों ने सुना होगा, वो एक अलग बात है। पर लेकिन ये कॉमनवेल्थ गेम इसी के नाम पे होते हैं। तो आप लोगों को बताना है कि नेक्स्ट कॉमनवेल्थ गेम है वो कहाँ पे हो रहे हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा उसका, ठीक है। तो देखिए जो कॉमनवेल्थ गेम होते हैं तो मतलब ये उसी मतलब जो सारी कंट्री जो कि मतलब कॉलोनी थी यूके की उस टाइम पर, तो ये सारी जितनी आज़ाद हो गई तो फिर इनको कॉमनवेल्थ बना दिया, मतलब कॉमनवेल्थ के अंदर रख दिया। पर लेकिन ये सोवरन कंट्री है, मतलब अपने डिसीजन खुद ले सकती हैं, डिसीजन इनके वहाँ के महाराजा या महारानी नहीं लेंगे, डिसीजन यहाँ के खुद लेंगे ये, ठीक है। तो ये आप लोगों को फोकस देकर चलना है कि कॉमनवेल्थ में रखा गया है, पर लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ हम उनकी सुनेंगे सब अपने हिसाब से। ऑस्ट्रेलिया एक ऐसी कंट्री है आज की डेट में भी आप लोग बोल सकते हैं जहाँ पे आज भी जो उनकी महारानी है उनका बर्थडे मनाया जाता है। हमारे यहाँ पे महारानी का बर्थडे नहीं मनाया जाता है, हमारे यहाँ पे महात्मा गांधी जी का बर्थडे मनाया जाता है, हमारे यहाँ पे bhimrao ambedkar जी का बर्थडे मनाया जाता है, हमारे यहाँ पे चंद्रशेखर आजाद जी का बर्थडे मनाया जाता है, भगत सिंह जी का बर्थडे मनाया जाता है। पर लेकिन जो कॉमनवेल्थ की कुछ ऐसी कंट्री है जहाँ पे आज भी, जैसे ऑस्ट्रेलिया का मैंने नाम लिया, हालांकि वो भी इस चीज़ को अपोज कर रहे हैं, जो आने वाली जो जो नई जनरेशन है वो भी बोल रहे हैं कि हमको भी ये चीज़ें अब बंद कर देनी चाहिए, ठीक है। चलिए वो उनका इंटरनल मैटर है, बंद करें या एंजॉय करें, पर हम लोग नहीं कर रहे हैं, ये हम लोगों को ध्यान रखना है। इसके अलावा सेकंड वर्क जो था वो था नेशनल फ्लैग। तो नेशनल फ्लैग के ऊपर भी कई बार ये क्वेश्चन आता है कि अडेप्ट कब किया गया, तो ये डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा आप। जुलाई ट्वेंटी सेकंड नाइनटीन में नेशनल फ्लैग जो है हमने अडेप्ट किया, जो कि आज की डेट में हमारा झंडा है, ठीक है। चलिए झंडे में जो चक्र है अंदर वो बताइए, उसके अंदर कितने ये तिल्ली हैं, जो तिल्लियां हैं इनको स्पोक या कुछ भी बोले आप लोग, कितनी है ये डंडियां छड़ियां, ठीक है, हमारे झंडे के अंदर, ये बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में, इतना तो पता ही होगा ना, चीजें याद रखा करो, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट वाला जो है ये है नेशनल एंथम के बारे में। नेशनल एंथम जो अडेप्ट किया गया वो जनवरी ट्वेंटी फोर्थ नाइनटीन फिफ्टी, ये इस दिन अडेप्ट किया गया। ये डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, डेट याद रखिएगा, और खासकर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में यूपीएससी में पूछी जा चुकी है, बैंकिंग में भी पूछी जा चुकी है और एसएससी में भी, ठीक है। इसके अलावा नेशनल सॉन्ग, नेशनल सॉन्ग भी यहाँ पे है, ये क्या है, ये जनवरी ट्वेंटी फोर, तो दोनों एक ही दिन दिए दिए गए थे, इनमें आगे पीछे नहीं है, ऐसा नहीं है आप लोग कभी कंफ्यूज हो जाए इसमें, तो आप लोगों को याद रखना है, ठीक है।
और हाँ और हाँ बहुत से स्टूडेंट जो है वो कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं नेशनल एंथम और नेशनल सॉन्ग में। नेशनल एंथम जन गण मन जो अधिनायक जय है जो हम लोग गाते हैं वो नेशनल एंथम है, ठीक है, जिसपे अभी सुप्रीम कोर्ट ने क्या लगाया था, सुप्रीम कोर्ट ने अभी बोला था उसको कि हर एक सिनेमा हॉल में उसको बजाया जाएगा, तो वो नेशनल एंथम था, वो सॉन्ग नहीं था। जो नेशनल सॉन्ग है वो वंदे मातरम वाला है, ठीक है, तो वंदे मातरम वाला नेशनल सॉन्ग है। अच्छा ये बताइए दोनों लिए कहाँ कहाँ से गए हैं, ये कहाँ से लिया गया और ये कहाँ से लिया गया है। कल फिर आंसर दूंगा तो इनका अच्छे से आप लोगों को कल वाली वीडियो में आंसर दूंगा इनका अच्छे से एक्सप्लेन करके, ठीक है। इसके अलावा क्या किया गया था, जो हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनको भी इसी के द्वारा इलेक्ट किया गया था, ठीक है, इसी असेंबली के द्वारा। तो ये अदर फंक्शन थे Constitution से अलग वाले, तो ये भी जनवरी ट्वेंटी फोर्थ को, ये एक डेट आप लोगों को नजर आ रहा है कि जनवरी ट्वेंटी फोर, जनवरी ट्वेंटी फोर, जनवरी ट्वेंटी फोर। ऐसा क्या था जनवरी ट्वेंटी फोर में, क्योंकि आने वाले टाइम में फिर ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी थी जिसमें हमको पूरा Constitution अडेप्ट करना था। क्यों? क्योंकि जो नवंबर में हमने जो Constitution अडेप्ट किया था नवंबर 1949 में, वो Constitution हमने पूरा अडेप्ट नहीं किया था, हमने कुछ आर्टिकल्स अडेप्ट किए थे वहां पर, ठीक है। तो पूरा Constitution वहां पर नहीं आया था उस टाइम पर। कौन कौन से आर्टिकल वहां पे नहीं लिए, मतलब लिए गए थे ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को, वो सारे आप लोगों को आगे मैं बताऊंगा अभी, तो आगे लेक्चर में हम चलेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा। ये टाइम ड्यूरेशन है, यहाँ पे फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, इलेवन सेशन, ठीक है ना, इलेवन सेशन कंप्लीट लगे थे इसको कवर करने में। इसके अलावा दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन, ये मैंने आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा था, तो ये कंप्लीट टाइम ड्यूरेशन लगी थी हमारा संविधान बनाने में, ठीक है। Constitution मेकर जो है, देखिए उन्होंने हमारे, आप लोगों को एक क्वेश्चन बता दूं मैं यहाँ पर, आप लोग बहुत एक बार बहुत गलत वर्ड यूज करते हैं काफी टाइम कि हमारा Constitution कहाँ से बोरो किया गया है, ठीक है। तो हमने कहीं से भी Constitution बोरो नहीं किया है, बोरो करना होता है कहीं से उधार लेके आ गए, हमने उधार नहीं लिया है कहीं से भी, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को याद रखनी चाहिए। साठ कंट्री का Constitution हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है, पढ़ने के बाद में उन कंट्री के Constitution में जो भी अच्छा था उसके हिसाब से उसको मॉडिफाई करके अपनी कंट्री में हमने इंप्लीमेंट किया है। एज ए टीच जो उस कंट्री में था ऐसी कोई भी चीज नहीं है, हमने डायरेक्ट ऐसी की ऐसी उठाई हो, अपनी कंट्री के हिसाब से उसको इंप्लीमेंट किया है जो हमारी कंट्री में इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो कभी भी अपने Constitution को ऐसी नजरों से मत देखो कि वो उधार लिया गया है, कि यहाँ से वहां से कॉपी कर को वो कॉपी पेस्ट कर दिया गया है। तो वो बहुत ही एक एनालिसिस किया गया, एनालाइज किया गया दूसरी कंट्रियों को, और एनालाइज करके तब ये Constitution बनाया गया पूरा एनालिटिकल और रीजनेबल थिंकिंग के बेस पे। ऐसा नहीं है कि वहां से कट पेस्ट कर लिया, फंडामेंटल राइट उठा लिए यहाँ से, डीपीएसपी उठा लिए वहां से, ऐसा कुछ नहीं किया गया। हमारी कंट्री के हिसाब से जो सुटेबल है वो वो चीजें यहाँ पे रखी गई हैं। तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। इसको ड्राफ्ट करने में जो Drafting Committee के हेड थे bhimrao ambedkar जी, उनके द्वारा ड्राफ्ट किया गया। इसको एक सौ चौदह दिन लगे कंप्लीट ड्राफ्ट करने में, ठीक है। और जो अमाउंट लगा है टोटल Constitution को तैयार करने में, जो एक्सपेंडिचर आया है वो 64 लाख का है। देखिए ये सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, बस बता दे रहा हूँ, कम से कम Constitution है हमारा, संविधान है, तो इतनी चीज हम लोगों को पता होनी चाहिए।
ओके, ट्वेंटी जो जनवरी ट्वेंटी फोर्थ नाइनटीन फिफ्टी है, यहाँ पर ही देखिए ये फाइनल सेशन था, ठीक है। तो ये फाइनल सेशन था तो पर लेकिन ये फाइनल सेशन कंटिन्यू भी रहा, ये एंड नहीं हुआ। ये एंड क्यों नहीं हुआ? क्योंकि इसके बाद में फिर Parliament बन गई हमारी जनवरी नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टीज़ में, और फिर इसके द्वारा न्यू Parliament स्टार्ट हो गई फर्स्ट जनरल इलेक्शन तक, तो ये इसलिए कंटिन्यू रहा, ठीक है। तो ये भी आप लोग बोल सकते हैं कि कंटिन्यू सेशन था ये, ऐसा नहीं है कि एकदम एंड हो गया था ये, ठीक है। तो ये कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखने हैं। अब देखिए बहुत सारी कमिटीज बनाई गई थी, तो कमेटी किस लिए बनाई गई थी? हर एक एरिया है, देखिए कितने सारे हमारे इसमें पार्ट है Constitution में और कितने सारे अलग अलग एरिया सब कवर करने थे, तो हर एक एरिया को एक स्पेशलाइज कमेटी की जरूरत पड़ी, तो इसीलिए कई सारी कमेटी बनाई गई। ये कमेटी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी यहाँ पर। तो इन कमेटियों में जो सबसे बड़ी कमेटी थी तो थी एट कमेटी, तो ये आठ कमेटी थी, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। इसके अलावा पंद्रह छोटी छोटी और कमेटी थी। तो मैं पंद्रह कमेटी तो आप लोगों को याद करने के लिए नहीं बोलूंगा, पर लेकिन आठ कमेटी के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि ये जो कमेटी है इन कमेटी में डायरेक्ट मैचिंग करने के लिए आ जाता है कि ये कमेटी किसके अंडर में थी और वो कमेटी किसके अंडर में थी, तो डायरेक्ट मैच करने के लिए इसमें क्वेश्चन आ जाता है। तो इन कमेटी को आप लोग याद रख सकते हैं जो आठ कमेटी है। पंद्रह कमेटी वो Urdu translation, Hindi translation, ad hoc जो उस टाइम पे जो वो जो वहाँ पे प्रोविजन थे उनसे रिलेटेड, तो छोटी छोटी अलग अलग प्रोविजन पे लिए पंद्रह कमेटी बनाई गई थी, उनको याद रखने की जरूरत नहीं है, नंबर याद रख सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो Constitution Assembly जो है बहुत सारी कमेटी अलग अलग डिफरेंट टास्क के लिए अपॉइंटमेंट की गई। तो आठ जो थी कमेटी थी यहाँ पे, ठीक है, बहुत सारी माइनर कमेटी थी, एट कमेटी का आप लोग याद नाम रखना है। तो union power committee, union constitutional committee, तो यहाँ पे यूनियन आ रहा है दोनों में, तो याद रखिएगा यहाँ पे कौन है, जवाहरलाल नेहरू जी हैं, ठीक है। इसके अलावा जो प्रोविंशियल कमेटी कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी थी वो कौन थी यहाँ पर, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे हमारे, ठीक है। Drafting Committee बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछी जाती है, bhimrao ambedkar जी हैं, इनको याद रखना है आप लोगों को। एडवाइजरी कमेटी, ठीक है ना, ऑन किसके किसके बेस पे है ये, जो माइनॉरिटी है, टाइप या ट्राइबल से रिलेटेड इशू है या एक्सक्लूडेड एरिया है, तो वो भी सरदार पटेल जी के अंडर में थे, ठीक है। तो ये कमेटी तो थी, तो ये जो कमेटी थी इसके अंडर भी एक सब कमेटी रखी गई थी, जो कि इसके अंदर, इस वाले की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है ना, इसके अंदर ये कमेटी और बनाई गई थी तीन चार, जो छोटे छोटे मैटर को भी सोल्व कर सके। ये जो छोटी कमेटी है इसके अंदर सब कमेटी है, ये पांचवें पॉइंट के अंदर, ऐसा नहीं है कि चारों पॉइंट की कमेटी है। तो यहाँ पे माइनॉरिटी, ट्राइबल इशू या फिर एक्सक्लूडेड एरिया जो है उनके, उनसे रिलेटेड जो इशू है, तो यहाँ पर उन पर फोकस किया गया कि इनके राइट्स क्या होंगे। तो fundamental rights of sub committee कौन थी, वो जे बी कृपलानी जी थी, इनका भी नाम आप लोगों ने बहुत सुना होगा, हिस्टोरियन है काफी अच्छे। माइनॉरिटी जो सब कमेटी थी वो एच सी मुखर्जी हैं, इनका नाम आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा। नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर या ये सब जो इससे रिलेटेड थी, Assam excluded, partially excluded area, इन सबसे ये गोपीनाथ बारदोली थे, ये इनका नाम आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। Excluded and the partially excluded area के बेस पे जो कमेटी थी वो ए वी ठाकरे, ये इनका नाम आप लोग याद रख सकते हैं। मतलब एक बार को इनका नाम आप लोग छोड़ सकते हैं, पर लेकिन जो ये बड़ी कमेटी है, जो पांच नाम मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताए हैं और तीन नाम जो अभी आगे हैं, तो इनका आप लोगों को जरूर याद रखना है। Rule of the procedure committee doctor Rajendra Prasad. इसके अलावा जो स्टेट कमेटी थी, ठीक है, वो किसके थी, जवाहरलाल नेहरू जी के अंदर में थी, और स्टीयरिंग कमेटी ये थी राजेंद्र प्रसाद जी के अंडर में। तो ये टोटल आठ कमेटी है, इनके बारे में आप लोगों को याद, नाम याद रखना है। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, इनमें सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी कौन सी थी, हम लोगों ने इसे बोला था Drafting Committee. ड्राफ्ट मतलब किसी चीज को लिखने वाली कमेटी, इन्होंने पूरा Constitution ड्राफ्ट किया था, पूरा Constitution लिखा था। तो इस कमेटी के जो हेड थे, पहले तो ये कमेटी सेटअप कब हुई थी, अगस्त 29, 1947 में सेटअप की गई थी। सात मेंबर थे इसमें, सात मेंबर में से इसमें से कई बार क्वेश्चन आता है। चेयरमैन तो आप लोगों को पता ही होगा, डॉक्टर b. r. ambedkar जी थे, जिनको फादर ऑफ द Constitution भी बोला जाता है। ये भी वर्ड आप लोगों को याद रखना है, फादर ऑफ Constitution भी इन्हीं को बोला जाता है, ये चेयरमैन थे। इनमें जो मेंबर थे और सारे मेंबर आप लोग याद रखिए या ना रखिए, ये मतलब ये जो चार मेंबर हैं ये याद रखिए या ना रखिए, पर लेकिन ये लास्ट वाले दो मेंबर आप लोगों को याद रखने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये कंटिन्यू रख नहीं रख पाए थे, इनको चेंज कर दिया गया था। जो एन माधवा राव जी हैं उनको चेंज कर दिया गया था, रिप्लेस कर दिया गया था बी एल मित्तुर, ठीक है, क्योंकि रिजाइन कर दिया गया था इनकी वजह से, ठीक है ना, तो इनको रिप्लेस कर दिया गया था। इसी तरीके से जो t t krishnamachari जी हैं वो डी पी खेतान, ठीक है, जो एक्सपायर हो गए थे उसकी वजह से उनको रिप्लेस कर दिया गया था। तो ये आप लोगों को याद रखना है, दो नाम कम से कम याद रखने हैं, तीन नाम इस कमेटी में, b. r. ambedkar जी का तो रहेगा ही रहेगा, इन दोनों का आप लोग इन ये नीचे वाले और याद रख सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं क्योंकि इनको रिप्लेस किया गया था, एक को इल हेल्थ की वजह से और एक एक्सपायर हो गए थे, तो इसलिए ये भी थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट जहाँ पे हो जाता है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं। तो जिस तरीके से बुक लिखी जाती है उसी तरीके से बार बार ड्राफ्ट उसके पब्लिश किए जाते हैं पता चलाने के लिए कि क्या सही है क्या गलत है। तो जो फर्स्ट ड्राफ्ट पब्लिश किया गया, ठीक है, तो वो किया गया फेब 1948 में। फिर जो सेकंड ड्राफ्ट पब्लिश किया गया उसका वो किया गया अक्टूबर, ठीक है, इसी साल में 1948 में ही। तो जो Constitution है, जो हमारा पूरा Constitution अडेप्ट किया गया ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर 1949 को, प्रियम्बल और 395 आर्टिकल और 8 शेड्यूल थे उस टाइम पे। देखिए जो आर्टिकल है आज की डेट में भी तीन सौ पचानवे ही है, इससे रिलेटेड मैंने आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा था, नंबर तीन सौ पचानवे है, पर लेकिन जो क्वांटिटी है जो अमेंडमेंट के तहत ऐड किए जाते हैं वो एक्स्ट्रा ऐड होते रहते हैं, पर लेकिन ये वो ऐड ऐसे होते हैं जैसे थ्री नाइन्टी फाइव ए हो गया, जिस तरीके से हमने बहुत सारे आर्टिकल ऐड किए गए हैं, कहाँ पे पंचायत से रिलेटेड जो आर्टिकल हम लोगों ने ऐड किए हैं, म्यूनसिपैलिटीज से रिलेटेड जो हम लोगों ने आर्टिकल ऐड किए हैं, तो वहाँ पे जो ऐड किए हैं वो ए बी सी डी इनकी फॉर्म में ऐड किए हैं। और मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, जहां पर भी आप लोगों को कैपिटल ए या कैपिटल बी इस तरीके के वर्ड लिखे दिख जाएं तो इसका मतलब है वो अमेंडमेंट से ऐड किए गए हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इसी तरीके से ये आप लोगों को याद रखना है कि संख्या इतनी ही है, पर लेकिन ऐसे ऐड किए जा रहे हैं अलग अलग, तो वो क्वांटिटी आप लोगों को ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, ये फिक्स है, ये याद रखना है। और जो ये शेड्यूल हो चुके हैं आज की डेट में कितने शेड्यूल हैं ये आप लोगों को पता है, पहले भी मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था।
ट्वेल्थ शेड्यूल है टोटल आज की डेट में, ठीक है ना। तो आप लोगों को याद रखना है, अगर आप वैसे भी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन याद रखना चाहते हैं तो वो भी याद रख सकते हैं। वैसे जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया, वैसे आर्टिकल जो है वो कितने हैं, 395 है, पर लेकिन अगर टोटल गिने जाएँ तो वो 448 आर्टिकल आज की डेट में हो चुके हैं, ठीक है। और टोटल जो पार्ट हो चुके हैं वो 25 हो चुके हैं अगर उस तरीके से आप लोग देखें। और अगर अमेंडमेंट देखें तो 101 अमेंडमेंट हो चुके हैं, ये 8 सितंबर 2016 के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये इतना इतना फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आप लोग याद रखें तो रख सकते हैं। अब इसके अलावा आप लोगों को थोड़ी सी जो और भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को याद रखनी है। वो क्या है यहाँ पे देखिए, यहाँ पर ये रटने नहीं है आर्टिकल को, दो तीन चार बार देखोगे इनको समझोगे तो समझ में आ जाएंगे। ये ये कुछ आर्टिकल्स हैं जो नवंबर में ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर 1949 को हम लोगों ने यहाँ पर इनफोर्स में लेके आए इनको। तो कौन से हैं, पांचवा है, छठा है, सातवां, आठवां, नौवा है, सिक्सटीथ है, तीन सौ चौबीस है, तीन सौ छियासठ है। तो ये कुछ आर्टिकल हैं, सारे रटने नहीं है, आप लोग कभी इनको रटने बैठ जाओ, बस थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि कुछ आर्टिकल्स थे, ठीक है, कुछ आर्टिकल्स थे कि जो उस टाइम पे इन्फोर्स किए गए और ये अलग अलग पार्ट्स हैं। अगर आप लोग ध्यान से देखें इनको, जो जो लगे उस टाइम पे, जो एडमिनिस्ट्रेटिव हम लोगों को रिक्वायरमेंट था कुछ टाइम के लिए, तो जितना उससे काम चल सकता था तो काम चलाओ आर्टिकल हम लोगों ने इंप्लीमेंट कर दिए, इन फॉर्म इन शॉर्ट फॉर्म आप लोग ये बोल सकते हैं। पर कंप्लीट Constitution जो है हमारा वो इन्फोर्स हुआ, वो कब हुआ, वो हुआ जनवरी ट्वेंटी सिक्स नाइनटीन फिफ्टी में। ये था हमारा कंप्लीट Constitution जिसको हम रिपब्लिक डे के तौर पर भी बनाते हैं अपनी कंट्री में। 26 जनवरी जिसको हम बोलते हैं गणतंत्र दिवस, और 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। तो रिपब्लिक डे 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है, इसका भी एक पीछे कॉन्सेप्ट है। देखिए जो 26 जनवरी वो चूज किया गया तो पूर्ण स्वराज्य डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया था 1930 में, ठीक है। जो रिजोल्यूशन पास किया गया था वो लाहौर सेशन था कांग्रेस का, दिसंबर 1929। तो आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस के इस सेशन में इसको पास किया गया था कि हम आगे चल के ट्वेंटी सिक्स को ही हम अपना ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी को हम अपना ये रिपब्लिक डे बनाया करेंगे। तो ये पहले ही डिसाइड कर लिया गया था, इसीलिए कुछ पार्ट जो था हमने, कुछ पार्ट हमने पहले ही इंप्लीमेंट कर दिया और जो बचा हुआ पार्ट जो था कंप्लीट पार्ट हमने ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी को इंप्लीमेंट किया। तो इसके पीछे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, ऐसे नहीं है कि मन आया यार थोड़ा सा आज कर देते हैं थोड़ा सा कल कर दें, <laughs> तो ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। तो ये आप लोगों को प्रॉपर वे में याद रखना है। इसके अलावा क्या हुआ, देखिए जो जैसे कमेंसमेंट हमारा Constitution आ गया तो इंडिपेंडेंट एक्ट, ठीक है, और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था वो रिप्लेस कर दिया गया, ठीक है। पर अबोलिशन ऑफ प्रीवी पर्स, जो प्रीवी पर्स आप लोगों ने सुना होगा, abolition of privy council jurisdiction, तो ये था कंटिन्यू रहा, ये आगे टाइम तक भी कंटिन्यू रहा हमारे यहाँ पर। तो इसका अबोलिशन कब हुआ, abolition of privy council jurisdiction act 1949, इसका अबोलिशन कब हुआ, जब इनका तो अबोलिशन कर दिया। तो ये देखिए प्रीवी का मतलब तो सबसे पहले तो आप यही समझ लीजिए एक प्राइवेसी मतलब प्राइवेट जो चीज होती है, तो ये एक तरीके की काउंसिल या आप लोग कमेटी बोल सकते हैं। ये किस लिए थी, ये एडवाइस देने के लिए थी कॉन्फिडेंशियल मैटर पर स्टेट अफेयर से रिलेटेड, ठीक है। तो ये कंटिन्यू रही जब तक हमारा सुप्रीम कोर्ट अस्तित्व में नहीं आ गया, ठीक है, जो आज की डेट में हमको सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं, तो जो दिल्ली में है, तो जो जब तक वो अस्तित्व में नहीं आ गया। तो अच्छा ये बताइए, चलिए क्वेश्चन आप लोगों के लिए, हमारा सुप्रीम कोर्ट कब अस्तित्व में आया, ठीक है, उसी के बाद इसको अबोलिश कर दिया गया। तो इन क्वेश्चनों के आंसर दीजिए, क्वेश्चनों के आंसर आप लोगों को देने हैं, ठीक है ना, ढंग से क्वेश्चनों के आंसर आप लोग देंगे तो मैं उतना ही ज़्यादा मोटिवेटेड रहूंगा इन लेक्चरों को बनाने में। आप लोग पार्टिसिपेट तो ढंग से कर नहीं पा रहे हैं यार, फिर बोलते हैं लेक्चर बनाते रहो, तो पार्टिसिपेट तो आप लोग ढंग से करिए, आधे आंसर भी नहीं देते हैं, आंसर दीजिए कम से कम ढंग से, तो तब मैं और अच्छे से लेक्चर ले पाऊंगा कंटिन्यूस वे में। तो इस लोग इसको आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। तो ये चीज़ें रटनी नहीं है आप लोगों को, लेक्चर को एक दो बार आप लोग सुन लेंगे और थोड़ा pdf पे नज़र मार लेंगे तो ये सारी चीज़ें आप लोग याद रख पाएंगे अच्छे से, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों को बिल्कुल कॉमन वे में चीज़ों को करके चलना है, कुछ भी हड़बड़ाहट में नहीं करना है चीज़ों को, बस अपना थोड़ा सा रिविजन करते रहिए आराम आराम से। अब ये जो Criticism दे रखे हैं ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन पे तो थोड़ा माइंड लगाना पड़ता है, इसीलिए Criticism होते हैं, बिना माइंड लगाए Criticism नहीं होते हैं। तो ये कई बार बोले भी जाते हैं और बिल्कुल सही सही Criticism है ये, आप लोगों को एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा मैं। इसको बोला गया था नॉट ए रिप्रेजेंटेटिव बॉडी, ये एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं थे। क्यों? क्योंकि सबसे बड़ी बात तो ये है इसमें डायरेक्टली इलेक्टेड मेंबर नहीं थे, नॉट डायरेक्टली इलेक्टेड, कुछ तो नॉमिनेटेड मेंबर थे जो कि स्टेट की साइड से, जो प्रिंसली स्टेट थे वहां से इलेक्ट होकर आए थे। Last lecture में हम लोगों ने देखा था। Not a sovereign body, sovereign body वो होती है जो अपने आप कॉन्स्टिट्यूट की गई हो हमारी गवर्नमेंट के द्वारा। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे देखिए प्रपोजल दिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, उसके बाद क्रिएट की गई थी। हमारी ऐसा नहीं है कि हमने अपने हिसाब से क्रिएट की थी, एक प्रपोजल आया था उसके बाद में ब्रिटेन से, उसके बाद में ये क्रिएट की गई थी। सोवरन का मतलब है कि हमारा मन है क्रिएट करें, नहीं मन है तो ना क्रिएट करें, तो ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला। टाइम कंज्यूमिंग बोला जाता है, क्यों? क्योंकि हमने जो अपना Constitution बनाया दो साल से ज़्यादा ले ली बनाने में, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन, और जो अमेरिका ने अपना Constitution बनाया चार महीने में बना के इधर उधर कर दिया, तो इसलिए बोलते हैं टाइम कंज्यूमिंग भी बॉडी थी। पर लेकिन जिस तरीके का हमारा Constitution है उस तरीके का Constitution बनाने के लिए टाइम चाहिएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा नेगेटिव कमेंट है यहाँ पे। डोमिनेटेड बाय कांग्रेस, ये पॉजिटिव कमेंट है, कांग्रेस के द्वारा ही डोमिनेटेड थी, वन पार्टी, मतलब यहाँ पर कंप्लीटली अगर देखा जाए बहुत कम मेंबर थे जो दूसरी पार्टी थे, मैक्सिमम जो मेंबर थे वो कांग्रेस के थे, और कांग्रेस के तो थे ही सारे वकील और पॉलिटिशियन थे, आउटसाइड मेंबर एक भी नहीं था, ठीक है। जिस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया था मोहम्मद अली जिन्ना नहीं थे यहाँ पे, महात्मा गांधी नहीं थे, तो इनके बारे में आप लोगों को याद रखना है, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, तो ये कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो section of the other society है, अब डॉक्टर डॉक्टर भी हो गए यार, टीचर्स भी हो गए, तो और भी है ना सोसाइटी में, तो उनको कहीं भी जगह नहीं दी गई, ठीक है। तो पॉलिटिशियन और लॉयर थे सब जगह, ये बोला जाता है, इसलिए भी Criticism होता है। आगे क्या Criticism होता है, डोमिनेटेड बाय हिंदू, मतलब हिंदूज के द्वारा डोमिनेटेड की गई थी। और यहाँ तो लॉर्ड लॉर्ड वेस्टकाउंट जो सेमोन है, इन्होंने तो बोला भी था कि बॉडी ऑफ द हिंदू, तो इस तरीके की बात भी पूछ ली जाती है कि ये वर्ड किसने बोले थे, तो आप लोगों को इनके भी नाम याद रखने हैं, ठीक है ना। तो विस्काउंट सिमोन, तो इनका नाम याद रखिएगा, लॉर्ड विस्काउंट सिमोन ने बोला था कि बॉडी ऑफ हिंदू।
ठीक है, वेस्टर्न चर्चिल ने क्या बोला था? वेस्टर्न चर्चिल जी ने ये बोला था कि only one major community in India, ठीक है, Constitution Assembly को, मतलब यहाँ पर सबका, सब ऐसे नहीं है कि सबको काउंट करके चला गया, ओनली कुछ पार्ट को काउंट कर लिया गया यहाँ पे। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोगों को याद रखनी है, खासकर इन पे डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा इसके ऊपर आप लोग फोकस देके चलिएगा। ओके, अब ये लास्ट टू लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछे थे, इनका आंसर है अभी यहाँ पे अट्ठारह सौ सत्तावन में जो रिवोल्ट हुआ था उसको बोला गया था फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस, जो बोला गया था वो वी डी सावरकर जी के द्वारा बोला गया था। ठीक है, जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था उसको वो पॉलिटिकल अफेयर बॉडी थी, और जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था वो कमर्शियल थी। ये भी मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था। Power to make the ordinance आज की डेट में प्रेसिडेंट के हाथ में है, वो वन टू थ्री आर्टिकल के अंदर आता है, गवर्नर के हाथ में है वो टू वन थ्री इसके अंदर आता है। दोनों ही दोनों ही थोड़े मिलते जुलते आर्टिकल है, थोड़ा याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। सेकंड राउंड टेबल में ही महात्मा गांधी जी गए थे, इसके अलावा कांग्रेस का कोई भी मेंबर किसी भी राउंड टेबल में नहीं था। तीन राउंड टेबल हुई थी तो कोई दूसरा मेंबर नहीं गया था। इस राउंड टेबल के बेस पे ही आप लोगों को एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन और बताता हूँ। इसी के बेस पर आगे चल के 1935 का जो एक्ट निकल के आया था तो वो इसी के बेस पे निकल के आया था, उसी के बारे में जिक्र भी किए जा रहे थे यहाँ पर। ठीक है, अब तक जो मैं डिस्कस कर चुका हूँ, चार डे डिस्कस कर चुका हूँ, आज के को मिला के पांच हो जाएंगे। ये चार, बाईस जून जो होता है वर्ल्ड रिफ्यूजी डे होता है, इक्कीस जून जो होता है वो बीस जून इक्कीस जून जो होता है इंटरनेशनल योगा डे होता है, ट्वेंटी थर्ड जो जून होता है वो नेशनल पब्लिक, ये United Nation public service day होता है, और जो ट्वेंटी सिक्स जून होता है ये कल हम लोगों ने डिस्कस किया था ड्रग एब्यूज और इलिसिट ट्रैफिकिंग, तो इसके बारे में जिक्र किया था हम लोगों ने कल। तो ये कंप्लीट हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो ये पूरा आज का लेक्चर हो गया। देखिए लेक्चर पसंद आता है तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक कीजिए। अगर आप लोगों को लगता है कि ये सीरीज कंटिन्यू रखनी चाहिए तो जो जो भी इस लेक्चर को देखते हैं वो फेसबुक पर जाकर ये लिंक है वहाँ पर उसको शेयर कर सकते हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा तक स्टूडेंटों स्टूडेंटों तक ये पहुँच सके। ठीक है, मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा तक पहुँचे और जो आप लोग पैसा खर्च करते हैं कोचिंग में लाखों लाखों रुपए खर्च करते हैं, कम से कम उसको बचाया जा सके। तो अगर आप लोग ये एक आर्थिक प्रयास है इसमें सहायता करना चाहते हैं तो शेयर कीजिए उसको। ठीक है, और ये कंप्लीट जो pdf है इस लेक्चर की, मैं आप लोगों को नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, ये भी यहाँ पर भी और यहाँ पर कहीं से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं जहाँ पर आप लोगों को सुटेबल लगे। तो ये कंप्लीट pdf आप लोगों को नीचे मिल जाएगी। ठीक है, इसके अलावा मैं आज एनसीईआरटी के जो एनसीईआरटी की जो pdf है उससे रिलेटेड भी लिंक आप लोगों को शेयर कर दूंगा, वो एनसीईआरटी भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं वहां से। सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की सारी एनसीईआरटी शेयर कर रखी है मैंने। ठीक है, हिंदी की एनसीईआरटी मैं सर्च कर रहा हूँ, मिलते ही वहां पर शेयर कर दूंगा। अगर किसी को पता है तो लिंक शेयर कर दीजिए मुझे, मैं वहां पर उनको एक जगह इकट्ठी शेयर कर दूंगा हिंदी की एनसीईआरटी polity की। ओके, तो आज के लिए इतना ही। Thanks a lot for listening. जय हिंद।